Hello dear student, welcome back to our channel RK Centre. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया हूं bbmku semester 4 AEC 3 Hindi के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाने वाले हैं। मैं इस कहने का अर्थ यह है कि पांच प्रश्न आपको पढ़ना है और ये पांचों प्रश्न से जो है ना आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, जो कि बीए, बीएससी और बीकॉम तीनों वाले विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, चाहे वो साइंस का हो, चाहे वो कॉमर्स वाले विद्यार्थी हो, चाहे वो आर्ट्स वाले विद्यार्थी हो, ठीक है। तीनों विद्यार्थियों के लिए जो है ये प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो कि AEC 3 mil 2 Hindi का होने वाला है, ठीक है। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम लोग AEC 3 Hindi के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को देखने वाले हैं, जो कि आपके सिलेबस के अनुसार से ही बताया गया। मीन्स अगर आप सिलेबस देखोगे ना तो सिलेबस में ही आपको वीवीआई क्वेश्चन दिखा दिया गया है, ठीक है, लेकिन आप लोग उसको देख पाए नहीं। तो चलिए मैं सिलेबस के अनुसार से ही आपको वीवीआई क्वेश्चन करवा देता हूं और मैं गारंटी देता हूं कि जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा इससे एक भी क्वेश्चन बाहर जाने वाला नहीं है। और ये, ये है इसे हिंदी की फुल तैयारी मैं अपने ही चैनल पे आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। उसके साथ साथ कुछ क्वेश्चन मैंने करवा भी दिया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आप मुझे कॉमेंट जरूर करें कि बीएससी पेपर आपका क्या है, है ना, और मैं बीएससी पेपर का भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना दूं कि नहीं, ये मुझे आप कमेंट अवश्य कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए लेट ना करते हुए हम लोग AEC 3 semester 4 के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को जानते हैं कि आखिर कौन से कौन से प्रश्न जो हम लोग को एग्जामिनेशन के लिए पढ़ के जाना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये रहा आपका इंपॉर्टेंट प्रश्न जो कि bbmku ने खुद जो है ना जारी किया है, ठीक है, और bbmku ने खुद ही जो है ना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताया, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या-क्या होने वाला है मैं आपको बता देना चाहता हूं। देखिए ये आपका सिलेबस था, क्या था ये आपका सिलेबस है, ठीक है। prayojanamulak hindee एवं पत्र लेखन आपका सिलेबस है, जिसमें से इकाई 1 और इकाई 2 दिया हुआ है। इसी के अनुसार से जो ना दोस्तों आपको प्रश्न दिया जाएगा और यही प्रश्न जो है आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाने वाला है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले जो प्रश्न आपको पूछा जाएगा वो है prayojanamulak hindee क्या है। पहला क्वेश्चन क्या है, prayojanamulak hindee se aap kya samajhate hai। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है तो पढ़ के जाना है, ठीक है। फिर देखिए दूसरा प्रश्न आपको पूछा जाएगा कि patr lekhan क्या है। दूसरा क्या है, patr lekhan क्या है, जिसमें से आपको औपचारिक और अनौपचारिक के बारे में बताया जाएगा। ये दोनों क्वेश्चन मैंने करवाया है, आप लोग देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाल दिया है, ठीक है। फिर देखिए तीसरा क्वेश्चन है निबंध लेखन किसे कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है, निबंध लेखन किसे कहते हैं, जिसमें से आपको पूछा जाएगा निबंध के बारे में। जैसे कि मान लीजिए पूछेगा विज्ञान का चमत्कार के बारे में बताइए, पर्यावरण प्रदूषण के बारे में बताइए, राष्ट्रीय एकता के बारे में बताइए, तो ये सब चीज के बारे में आपको बताया जाएगा, है ना। और मैं अपना चैनल पर करवा दूंगा जो जो इंपॉर्टेंट है वो सब चीज, ठीक है।
फिर देखिए चौथा जो इंपॉर्टेंट प्रश्न आप लोगों के लिए, मीडिया लेखन क्या है। चौथा इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या है, मीडिया लेखन क्या है, ठीक है, ये चौथा इंपॉर्टेंट प्रश्न हो गया, है ना। नेक्स्ट देखिए, आगे देखिए, आगे है टिप्पणी लेखन क्या है। क्या है, टिप्पणी लेखन क्या है, उसके विभिन्न प्रकारों को स्पष्ट करें, ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया। छठा में है प्रारूपण क्या है, क्या लिखा हुआ है, प्रारूपण क्या है, प्रारूपण के विशेषताओं का वर्णन कीजिए। और आगे है ज्ञापन से आप क्या समझते हैं, ज्ञापन के प्रकार के उदाहरण सहित विवेचना करें। और आठवां में है प्रतिवेदन, जिसको हम लोग रिपोर्ट लेखन कहते हैं। क्या कहते हैं, रिपोर्ट लेखन कहते हैं। इसके तरीका और विशेषता का महत्व के बारे में बताना, ठीक है। अब देखिए यही आठ प्रश्न जो है ना दोस्तों, आपको यहाँ सिलेबस में भी बताया गया है। क्यों, देखिए यहाँ पे बताया गया कि prayojanamulak hindee, ये आपको इंपॉर्टेंट रूप से पढ़ के जाना है, फिर टिप्पण लेखन पढ़ के जाना है, प्रारूपण पढ़ना है, ज्ञापन पढ़ना है, प्रतिवेदन पढ़ना है, ठीक है, ये यहाँ पे बता दिया गया। फिर आगे आपके कहा गया है कि मीडिया लेखन पढ़ के जाना है आपको। मीडिया लेखन में क्या क्या पढ़ना है, तो संपादकीय और संपादक के नाम पत्र लिखना है और रिपोर्ट लेखन, ठीक है। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि संपादकीय लेखन क्या होता है। तो जब हम लोग लेटर लिखते हैं ना, तो लेटर हम लोग लिखते हैं एडिटर के पास लिखते हैं ना, न्यूज़पेपर वाले के पास लिखते हैं, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, संपादकीय पत्र कहते हैं। तो आपको औपचारिक और अनौपचारिक पत्र में ही उसको बता दिया जाएगा, आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। और एक आपका है पत्र लेखन और निबंध लेखन, बस इतना ही चीज तो पढ़ना है, और क्या पढ़ना है, ठीक है, इतना ही चीज पढ़ के जाइए। और यही प्रश्न जो है ना आपके एग्जामिनेशन में मिल जाएंगे, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेता हूं। आप मुझे कमेंट करके अवश्य बताइएगा कि आपका B S, B S C paper क्या है और मैं B S C paper का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना दूं कि नहीं बना दूं, ठीक है। और मैंने आपको बताया जैसे कि, कि इससे रिलेटेड मैंने सारे प्रश्न बना दिए हैं, जो भी प्रश्न छूटा है वो भी प्रश्न को मैं क्लियर कर दूंगा और बता दूंगा बड़े ही इजी शब्द में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको समझ में आ गया होगा कि मैं आखिर बताना क्या चाह रहा था। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।